अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? इंशाअल्लाह ताला से आप अपने घरों में खुश और आबाद हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह से हम भी सब अच्छे हैं। तो आज हम जा रहे हैं Bhavnath, क्योंकि कल इसका उद्घाटन हो गया था। हमारे सीएम ने आके Ropway का उद्घाटन कर दिया था, तो आज हम जा रहे हैं वही देखने। तो चलिए आपको भी मैं ये थोड़ा सा शेयर कर देती हूँ। तो ये Bhavnath का मेन गेट है, यहाँ से ही हमें अंदर एंटर करना होता है। मेरे दोनों भाई, मेरी बड़े भाई, छोटे भाई, दोनों भाभियाँ, मैं, मेरी बच्चियाँ, मेरी सिस्टर और मेरे भाई की लड़की, हम सब साथ में जा रहे हैं। दोनों भाई और मेरी दोनों भाभियाँ तो बाइक से आएंगे और हम जा रहे हैं रिक्शा में। ये रिसोर्ट है, यहाँ पे Bhavnath में रिसोर्ट भी बन गया है, जिसका उद्घाटन भी Ropway के बाद ही हुआ था। ये उद्घाटन भी हमारे सीएम ने ही किया था। तो ये सुबह का ग्यारह बजे का टाइम है, क्योंकि हम भाई ने बोला था कि हम सुबह में जाएंगे और संडे है तो शाम को ज़्यादा ही भीड़ हो जाएगी, इसलिए हम सुबह में ही चलते हैं। धूप तो बहुत ही ज़्यादा थी, लेकिन Bhavnath आने के बाद कुछ महसूस नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे पेड़ ज़्यादा है ना, इसी वजह से यहाँ पे ठंडी हवाएं चलती रहती थी और गर्मी का बिल्कुल भी एहसास नहीं हो रहा था। अकेले घूमने में तो मज़ा ही नहीं आता, सब साथ में होना तो कंपनी भी रहती है और घूमने का मज़ा भी आता है। ये है मेरा Junagadh, जो पहाड़ों की गोद में समाया हुआ है और यहाँ पे बहुत ही हरियाली ही हरियाली है। आपकी जहाँ भी नज़र जाएगी बस आपको सिर्फ पेड़ पौधे दिखेंगे और हरियाली, फूल सब ऐसा ही आपको नज़र आएगा। हमें तो अच्छा लगता है, साथ में बच्चों को भी घूमना मिल जाता है तो उन्हें भी अच्छा लगता है। हम अक्सर Bhavnath आते रहते हैं, लेकिन हम रात में आते हैं। आज पहली दफ़ा हम सुबह में आए हैं।
अब हम यहाँ पे आ गए हैं उड़न खटोला जिसे कहते हैं ना, वहाँ पे हम आ गए हैं। ये ट्रॉलियाँ हैं, आप जिसे देख रहे हैं, इसमें आठ जन को बिठाते हैं और एक जन के सात सौ रुपये लेते हैं जाने और आने के। और आप वहाँ एक घंटा तक रुक सकते हैं। हमारा तो ऐसा कोई भी प्रोग्राम नहीं था जाने का, लेकिन भाई का कॉल आया और भाई ने बोला कि आप सब कंप्लीट तैयार होके बैठ जाइए, मैं आपको लेने आ रहा हूँ। तो हम सब जल्दी से कंप्लीट हो गए और हम सब तैयार होके ने भाई की राह देखने लगे। और आज यहाँ भीड़ भी ज़्यादा थी क्योंकि यहाँ पे आज संडे भी था और दशहरा भी है, इसीलिए। और ये रास्ता नहीं है, हमने शॉर्टकट में गए थे, रास्ता तो दूसरा है लेकिन हम यहाँ से शॉर्टकट से निकल गए थे, नहीं तो दूसरा रास्ता है वहाँ हमें बहुत ही घूम के जाना पड़ता, इसीलिए हम यहाँ शॉर्टकट से ही निकल गए। और कल यहाँ पे उद्घाटन था, इसीलिए आप देखिए फूल और हार की सब माला ये लगी हुई है यहाँ पे। और यहाँ पे खुला मैदान था, इसीलिए यहाँ पे धूप बहुत तेज़ थी। जिसे उड़न खटोला में बैठना हो उसे ही अंदर एंटर करने देते हैं, बाकी तो सब बाहर से ही देखते हैं। टिकट लेने के बाद ये बैटरी वाली जो कार आती है ना, वो हमें वहाँ पे लेके जाती है, फिर हमें उस ट्रॉली में बिठाते हैं। और ये बहुत ही ऊंचाई पे है। भाई ने बोला कि आपको बैठना है सबको, बच्चियों को, तो हमने कहा नहीं। तो बच्चियों ने बोला कि हाँ हमें बैठना है, क्या अकेले नहीं बैठना, जब थोड़ा टाइम हो जाएगा फिर हम देखेंगे जाने के लिए, क्योंकि बहुत ऊंचाई पे है ना, तो मुझे तो देखते ही डर लग रहा था। और जो मेरी बड़ी भाभी है ना, उन्होंने भी मना कर दिया था कि हमें भी नहीं बैठना। बच्चों को तो हमने समझा दिया कि हम नेक्स्ट टाइम आएंगे फिर बैठेंगे, अभी भीड़ काफ़ी ज़्यादा है इसलिए अभी हमारा बारी आने में बहुत देर लगेगी और शाम पड़ जाएगी। और मम्मा भी एकली घर पे थे, वो नहीं आई थी क्योंकि धूप बहुत तेज़ थी ना, तो भाई बोले कि आपके नहीं आना, उन्हें वैसे ही पैर की बहुत ही तकलीफ़ है, इसलिए वो घर पे ही रहते हैं।
और यहाँ से हमें टिकट लेनी होती है और आगे के दरवाजे से हमें अंदर एंटर करने देते हैं। फिर बैटरी वाली कार आती है, वो हमें लेके जाती है। अंदर एंटर होके हम टोटली नहीं बैठ सकते ट्रॉली में, क्योंकि अंदर भी बहुत ज़्यादा रास्ता है, इसलिए इन्होंने बैटरी वाली कार की सुविधाएँ रखी है। और यहाँ पे भी मास्क, सैनिटाइज़र सब रखा हुआ है, किसी को मास्क के बगैर अंदर जाने एंटर ही नहीं होने देते। और सैनिटाइज़र भी रखा हुआ है, जिससे आपके हाथ आपको लगा कर नहीं फिर आपको टेम्परेचर माप के अंदर जाने देते हैं। और अब हम जा रहे हैं जंगल की ओर, तो देखिए यहाँ पे सब आपको नाश्ते के लिए मिल जाता है, जैसे कि नारियल पानी और खट्टी इमली होती है ना वो झाड़ की वो, फिर आंवले जो खट्टे मीठे आंवले होते हैं ना हरे वो, फिर सींग, मूंगफली, सब आपको यहाँ पे नाश्ते की आइटम मिल जाएगी। और आप यहाँ देखिए इतना पानी यहाँ पे भरा हुआ है ना कि जो हम रास्ते पे चलते हैं ना वहाँ से भी पानी चला जा रहा है। ये पानी ऊपर से पहाड़ों में से आता है और यहाँ पे नीचे तक यूँ गिर के जाता है। और बच्चों को तो इतना मज़ा आ रहा था पानी से खेलने का। देखिए यहाँ पानी देख के वो तो बिल्कुल ही हमें नहाना है ऐसा बोल रहे थे। और यहाँ पे बहुत ही घना जंगल है, आप देखिए ये पत्थरों में से ही पानी निकल रहा है। तो यहाँ पे बारिश नहीं है, फिर भी ये पानी पहाड़ों में से आ रहा है। यहाँ पे बहुत टूरिस्ट भी आते हैं घूमने। यहाँ पे होटल्स है, रूम्स है, गेस्ट हाउस है। और ये देखिए मेरे छोटे भाई है ये। आपको मैंने बड़े भाई को तो कई वीडियो में दिखाया है, लेकिन ये मेरे छोटे भाई है। और यहाँ पे आने के बाद टाइम का तो पता ही नहीं चलता कि टाइम किस तरह गुजर जाता है। और यहाँ पे हमने कितने फ़ोटो क्लिक्स करवाए, सबने वीडियो लिए और अपने अपने फ़ोटो सेशन किए। और पानी तो इतना ठंडा था जैसे कि इसमें बर्फ़ डाल दिया हो। और देखिए यहाँ तीनों सिस्टर का फ़ोटो सेशन हो रहा है। और हमने सबने भी यहाँ पे पैर गीले किए, बहुत मज़ा आ रहा था, ठंडे ठंडे से पैर हो गए थे। और आगे ज़्यादा तेज़ पानी था, लेकिन बड़े भाई जो है इन्होंने मना किया हुआ था कि वहाँ बहुत तेज़ पानी है और घना जंगल है, वहाँ पे हमें नहीं जाना है, इसीलिए हम वहाँ पे नहीं गए। और बस थोड़ा थोड़ा पानी था वहीं पे हम रह गए। और अब हम जा रहे हैं रिंग रोड पे।
यहाँ के रिंग रोड पे सब स्पेशल फ़ोटो शूट करवाने आते हैं, क्योंकि यहाँ का लोकेशन बहुत ही अच्छा होता है और फ़ोटोज़ भी बहुत अच्छे आते हैं, इसलिए यहाँ सब फ़ोटो सेशन कराने के लिए आते हैं। और यहाँ पे आश्रम, खाने की सुविधा, आपको रहने की सुविधा सब मिल जाती है। और यहाँ से देखिए Girnar का व्यू कितना अच्छा लग रहा है। यहाँ पे एक ही पहाड़ में सब जगह पे दिख जाता है हमें। और यहाँ पे इतनी शांति थी ना, यहाँ पे इतनी हड़ मच नहीं थी, यहाँ पे कोई नहीं था क्योंकि सब वहाँ Ropway पे थे, इसलिए यहाँ पे बहुत ही शांति और सन्नाटा था। और अब हम जा रहे हैं आगे की ओर दूसरे जंगल में। यहाँ पे Bhavnath में बहुत सारे जंगल हैं, आप जिस जगह जाएं वहाँ पे बस जंगल ही आपको नज़र आएगा और पानी। हमारा आने का कोई प्रोग्राम नहीं था, हमारा एकदम से प्रोग्राम हुआ, नहीं तो सब यहाँ पे खाने का सामान भी लाते हैं और यहाँ सारा दिन रुकते हैं और यहाँ पे पिकनिक भी करते हैं, तो बड़ा मज़ा आता है यहाँ पे। यहाँ पे सब किचन का सामान भी लेते आते हैं और यहाँ पे भजियों का प्रोग्राम करते हैं, पाव भाजी, यहाँ सब अलग-अलग टाइप के खाने बनाते हैं और यहाँ पे सारा दिन सब रुकते हैं और खाते हैं। यहाँ पे आपका टाइम का पता ही नहीं चलता। और देखिए यहाँ पे पानी है और यहाँ से आपको सावधान किया है क्योंकि यहाँ मगर बहुत ज़्यादा है। मगर यानी मगरमच्छ, क्योंकि हम गुजराती लोग हैं ना, तो हम बोलने में थोड़ा सा अचका ही जाते हैं क्योंकि हमें इतनी हिंदी अच्छी नहीं आती। हमें तो बस केम छो, सारू छे ऐसा ही बोलते हैं, इसलिए हमारी हिंदी थोड़ी कच्ची है। अभी आज दशहरा है, दशहरा ख़त्म होने के 20 दिन बाद ये हमारे यहाँ पे दिवाली भी होगी। और देखिए यहाँ पे आफरीन जरा भी नहीं मान रहे हैं, इन्हें नीचे उतरना है पानी में। और भाई को बोल रहे हैं कि मुझे नीचे उतारिए तो मेरे नहाना है। भाई को मैंने बोला कि नहीं, इन्हें नहीं उतारना। तो आफरीन को रोना आ गया और बोले कि मुझे नहाना है, देखो मेरे से भी छोटी बच्ची नहा रही है। फिर छोटी भाभी ने उनको समझाया कि आप कपड़े लाए हुए हो तो क्या आप रिक्शा में ऐसे ही बैठोगे गीले गीले, आपको अभी नहीं नहाना, हम कपड़े लेके आएंगे दूसरी बार तब आप नहाएंगे। तब जाके वो माने नहीं तो उन्होंने वहाँ पे रोना शुरू कर दिया था। और यहाँ पे पानी बहुत तेज़ था, इसका बहाव भी आप देखिए, ये पानी जटाशंकर से आता है ऊपर की ओर से।
और पानी के साथ साथ इसमें मगरमच्छ भी आ जाती है। और देखिए हमने सब इंजॉय कर लिया है Bhavnath का और हम जा रहे हैं घर। भाई ने बोला कि हम खा लेंगे बाहर, हमने बोला नहीं, मम्मा भी अकेले घर पे है, हम घर जाके सब बना लेंगे। तो हाँ भाई बोले कि ठीक है चलो, तो अब हम घर जाते हैं। हम साथ में खाना बनाएंगे तो हमें ज़रा भी देर नहीं लगेगी। और धूप तेज़ होने की वजह से भाई बोले कि चलो अब थोड़े से हम कोल्ड ड्रिंक्स पी लेते हैं ताकि थोड़ी सी हमें ठंडक हो जाए। तो भाई सबको पूछ रहे हैं कि आप कौन कौन सी कोल्ड ड्रिंक्स पिएंगे, तो सबने बोला कि हमें तो सिर्फ सिंग सोडा पीनी है। तो भाई यहाँ पे ऑर्डर दे रहे हैं। और धूप इतनी ज़्यादा तेज़ थी कि यहाँ रास्ते पे भी खड़ा नहीं जा रहा था और चक्कर से आ रहे थे कि हम अभी गिर जाएंगे, इतनी धूप ज़्यादा ज़्यादा तेज़ थी। और सबके फेस एकदम से काले हो गए थे ज़्यादा धूप होने के वजह से। और यहाँ पे हमारी कोल्ड ड्रिंक्स भी बन रही है। ये सिंग सोडा है ना, बहुत ही अच्छी लगती है। सोडा के अंदर हमें इसमें सिंग डाल के देते हैं और हमने बोला था कि थोड़ा सा बर्फ़ भी ज़्यादा डाल देना ताकि हमें ठंडक मिले। देखिए हमारी कोल्ड ड्रिंक्स, अगर आपको भी पीनी है तो चलिए सब आ जाइए और पी लीजिए हमारी सिंग सोडा। और यहाँ पे आफरीन का गुस्सा एकदम से ख़त्म हो गया है। कोल्ड ड्रिंक्स पीने के बाद एकदम दिमाग ठंडा हो गया था इनका। आफरीन की ज़िद है ना बहुत ही ज़्यादा है। देखिए अब घर पे आ गए हैं और यहाँ पे हमने राइस बना लिए हैं और यहाँ पे भाभी रोटियाँ सेक रही हैं और मेरी सिस्टर यहाँ पे खीमा आलू बना रहे हैं और जो कुकर में, प्रेशर कुकर में रखे हैं वो सब्ज़ी बना रहे हैं और मैं यहाँ पे रोटियाँ बेल रही हूँ और मेरी बड़े भाभी है वो प्याज कट कर रहे हैं। हम मिल बांट कर काम कर लेते हैं तो हमें ज़्यादा हमें पकाने में देर भी नहीं लगती। और यहाँ पे दूध भी आ गया था तो इसे भी गर्म कर लेंगे। माशाअल्लाह से हमारी बॉन्डिंग बहुत ही अच्छी है। अगर आपकी बॉन्डिंग अच्छी हो तो आप सब कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि अकेले से कुछ काम नहीं होता, सब मिलजुल कर करते हैं तो हमसे ज़्यादा काम भी हमें कम लगने पड़ता है। यहाँ पे हमारी रोटियाँ भी बन गई है, राइस भी बन गए हैं, सब्जी भी बन गई है और खीमा और आलू का सालन भी बन गया है और एक सालन मछली का बनाया हुआ था वो भी बन गया है और संभारा भी कर लिया है और बाजरे की रोटी भी हमने बना ली है। और यहाँ पे मैं पौधों को पानी दे रही हूँ क्योंकि सुबह में चले गए हैं तो सिस्टर ने पानी नहीं डाला था तो झाड़ एकदम से सूख गए थे, तो मैंने कहा चलो इन्हें पानी दे देती हूँ। और पानी को हम पौधों में डाल देंगे और बाद में हम लंच करने बैठ जाएंगे। खाना तो सब कंप्लीट हो गया है, लेकिन बर्तन है और सब ले रहे हैं भाभी, तो मैंने सोचा कि चलो मैं पौधों को पानी डाल देती हूँ इतनी देर में। यह हमारी छोटी छत है किचन के बाहर की, ऊपर हमारी बहुत बड़ा टेरेस है। किसी दिन मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। और देखिए यहाँ पे हमारा खाना भी लग गया है, मेरी सिस्टर सब निकाल के दे रही है। हम सब साथ में होना तो हमारे दो थाल ज़रूर ही बनते हैं। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और बड़े भाई थे वो आज जलेबी देसी घी की और मिठाई भी लेकर आ गए थे। सबके लिए अलग अलग पैकेट्स तैयार किए के लाए थे भाई। और आप भी चलिए सब हमारे साथ बिस्मिल्लाह कीजिए और आपकी दुआओं में मुझे ज़रूर याद कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियो को प्लीज़ आप लाइक करें और मेरे चैनल को प्लीज़ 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 आप सब्सक्राइब करें। और इसी के साथ हम मिलते हैं अगले व्लॉग में। चलिए अल्लाह हाफिज़।